ब्रक्ष तो सब पाली का नहीं है, संस्काइद भासा है, रुख बोलते हैं, यानि बोधी रुख कहा गया, या बोधी मूल, मूल माने जड़ा उसका, तो आता है सन्नी सिन्नो बोधी मूले, यानि कि उस ब्रक्ष के नीचे, जड़ के नीचे बैठे हैं, तो ग्यान प्राप्ट हुआ, सिंपल साधरहन सा ग्यान उन्हें प्राप्ट हुआ, कोई चमतकार नहीं हुआ, उन्होंने अपने सारे जितने पाप थे, वो निकाल दिये, और जितो सरीन में पुन्य थे, जितने सरीन में सुख थे, जितने सरीन में बड़ी अश्ची थी, वो रह गई, वैक्टी की जब पैदा होता है, तो उसके अंदर अच्छाई हैं यह अच्छाई होती है, बुराइयं सारी यहां के बंती हैं और बढ़ती हैं, उन्होंने पढ़ाने असफारल न संसातर्ण пригए चलना होता था कहीं भी आओगे जाओगे महीनों लगते थे तो जगे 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 जगेند साफ करते और आपर राम ऩारम बनाते दूराम याराम बोलते हृणि वह this तो रामiques ये कि भगवान बुद्ध ने इतना ज़्यादा लोगों को पढ़ाया, इतना ज़्यादा समझाया, इतना ज़्यादा लोगों का पाप दूर किया, कि सैतान को दिक्कत होगी, अब सैतान क्या है, सैतान वही है जो भगवान बुद्ध ने अपने सहीर से निकाला, यानि सारी बुराई, सारी बुराईयों के समू को सदार को सैतान कहते है, और जो बुराईयों का समू सैतान है, वो अकिला नहीं है, वो क्या करता है, वो आपको मारने के लिए अपनी सैना भीजता है, यानि कि अपने सिपाही भीजता है, अपनी सैना भीजता है शैतान, उसको यहाँ द पुत्र मार बोल सकते हैं, शैतान बोल सकते हैं, शैतान जल्दी समझ में आता है, तो सैतान की सेना कैसी है, बड़ी मैदा सेना है, सैतान की सेना है, लालच है, करोध है, काम वासना है, खाने की वासना है, सुनने की वासना है, देखने की वासना है, चकने की वासना है, ताया क जितनी भी है वो सब उसकी सेना है इसमें भूक भी आती है तो ये सारी सेना का वो एक कोई ना कोई सिपाई आपके अंदर भेजने की कोशिस करता है कुछ सा भी यानि कुरोध भी उसकी सेना है तो वो लगाता कोशिस में रहता है कि कोई सिपाही चला जाए कैसे ही इस व्यक्ति के अंदर तो जिए उस हर व्यक्ति में हर सेना के अंदर सेतान होता है यानि उसके टुकडे बने हुए है हर सिपाही के अंदर सेतान है, हर बुराई के अंदर सेतान है एक आएगी साथ में जैसे शराब पीने की है, नशा करने की है, या हिंसा करने की है, या चोरी करने की है, या जूट बोलने की है, या मिक्छा जार की है, या जूटा वेवार करने की है, बस एक कैसे ही अंदर चली जाए, सरीर के अंदर पहुंच जाए, इंजेक्ट हो जाए, वाइरस समझ लो इसे प्रानासु किया, सैतान एक एक करके सैना उसकी मनने लगी, लोग उने लाला छोड़ दिया, जोट बुला छोड़ दिया, लोग उने करोणा मैतरा भाईचरा सीख लिया, उन्होंने हिंसा छोड़ दी, उन्होंने शराब छोड़ दी, नसा छोड़ दी, विपचा दिया, सैतान, सैतान मर गया, जब सैतान की सैना मर गयी, तो सैतान मर गया, तो सैतान बड़ा परिशान हो गया, सैतान ने कहा कि मैं तो खतब हो गया, अब मैं रहा नहीं, ये बुद्ध आया, तो बुद्ध ने तो बेड़ा करक कर दिया, हर आदमी यहां संत हो गया, संत का मत पहंच बस ये पांच चीज मानते रहना, कभी सेटान चाहता नहीं कर면 क chunky गोग ऑगवाि आपके ज हम ऋकितने चिरी मेंदा, एसके खुर्डार का बंध हो गए, unclear भी उस्की vine, और सुक्रें बढ़ अ के शैतान कोर्सिस करता रहता है, लल्चाता रहता है जैसे आज के समय में आप सराप के बड़े-बड़े एड देखते हैं सिक्रेट के एड देखते हैं, तंबाकू के एड देखते हैं वर्टों को देखते हैं अद्यादे कपड़ा हुए है या जो पिचलें देखते हैंłam माभा धार उते हैं वह सब आपके दिमाग में डाले जाते हैं तो उस शैतान कोशिज करता है कोई ना कोई लालच पहा दे या किसी ओरत के खुशवत खप ढ़ा है तो आपका मन करें के मेरे खुश। खप्रपडे नहीं जया तो फुरी कोशिस करता है कि इस सामने ये सामने वाले को उक्साता है उसको क्रोध लेका आता है को हरकत ऐसा करेगा बार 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 कोश करता रहता है कि आप सैतान को गाली देना सुरू कर देते हो जबर जस्ति कोई व्यक्ति जो सैतान के रूप में भारत के अंदर है वो कोई ना कोई ऐसी हरकत करता रहेगा करता रहेगा करता रहेगा कि आप उससे परशान हो जाओगे आप तो शान्त हो तो वो आपकी शान्ती को शान्ती में बदलने के लिए कुछ ना कुछ करता रहेगा कुछ ना कुछ करता रहेगा और उल जलूल करेगा बेकार का करेगा जिससे ना देश का कोई लेना देना है ना किसी राजजय का लेना देना है ना किसी घर का ना किसी महल लेगा ना किसी व्यक्ति का बेकार की हरकते करेगा जिससे आप समझते हो कि ये हरकते हैं देश को डुबा रही है ये व्यक्ति को डुबा रही है, ये परिवार को खतम कर रही है ये सरावी बना रही है, ये कबावी बना रही है, ये जुवावी बना रही है और ये जानते होए भी वो लगाता, कोशिस करेगा तो आप irritate होके क्या करोगे? उसको गाली बखोगे या ग्रोध करोगे या गुस्सा करोगे बस यही चाहता है सैतान फिर सैतान जोड से हसता है हाँ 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 हसके क्या कहता है बन गे ना तुम सैतान सैतान का quality क्या होता है गाली देना सैतान का quality क्या होता है irritate होना सैतान का quality क्या होता है क्रोध करना, सैतान किसे कहते है जो हिंसा करे और मैंने तुम्हें अपने जैसा बना लिया, देखो मैंने तुम्हें अतना परिशान किया अतना परिशान किया, कि तुम क्रोध भी आगया तुम्हें, तुम हिंसा के लिए मुतारू होगे तुम मारने के लिए उतार होगे अब तुम कुरूद में कुछ भी कर सकते हैं कुरूद आने के बार में बुद्धी बंद हो जाती है ये कुरूद का सिद्धान थे कुरूद आया नहीं बुद्धी का ताला लगा नहीं तो वो कहता देखो अब तुम मेरे में कोई अंतर नहीं है अब तुम भी सैतान हो और मैं भी सैतान हूँ मैं भी करोद करता हूँ तुम भी कर रहे हो तो सैतान सफल हो जाता है हम सोचते हैं कि हम सैतान को गाली बख रहे हैं आपने हिंसा की नहीं या आप शैतान बने, आपने चोरी की नहीं या आप शैतान बने, यही तो कार में सैतान का, तो सैतान अपनी संख्या बढ़ा लेता है, यानि जो संत हैं, उनमेंसे अगर चार लोगों को उसने अपने जैसा बना दिया, उनको गुस्सा आ गया, उनको क् छोड़ दोगे यह काम तो फिर संत बन जाओगे तो भगवान बुद्ध ने сबी को संत बना दिया और सेटान ज़ारु लगाने के लिए तैयार हो गया सेटान भगवान बुद्ध के बाहर ज़ारु लगाते थे कूला उठाते थे नमस्कार करते थे, कहते हैं हमारी तो रोजी रोटी खता हूँगी, मरगे हमें खाने कुछ नहीं है और भगवान बुद्ध कहते हैं कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें मेरा जो भिक्कू है वो भूका रहलेगा मगर हिंसा नहीं करेगा मेरा जो उपासक है वो कम खालेगा, मर किसी को अब सब्द नहीं बोलेगा मेरा जो उपासक है वो सराब नहीं पिये गाचा है कोई फ्री की थे इससे सैतान मरा और भारत बहुत अच्छी तरह से चला बाद में फिर सैतान ने पनी ताग़ दिखाई यहां शराब भी आ गई, यहां वेबचार भी आ गई, यहां जुआ भी आ गई, यहां नसा भी आ गई, यहां पता भी आ गई, यहां हिंसा भी आ गई, यहां पिच्रों में खूप ज़्यादा करक्शन भी दिखाए जा रहा है सब चीज पूरे भारत में आ गई और अब सेथान का राज हो गया अब जगे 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 हर विक्ती सेथान का एजेंट बनके सेथान का विक्ती बनके चोटा सेथान और बड़ा सेथान बनके घूम रहा है अब सेथानों में राज चला है, हाला कि भगवान बुद्ध का चक है, बापिस आ गया है 70 साल हो गया है, क्योंकि भगवान बुद्ध ने जो कहा था कि एक बुद्धगा यानि पाप का जो समय होता है, वो 25 साल में डाउन होता है भगवान बुद्ध यानि बुद्ध चब कोई बनता है तो उससे लेके और धायजार साल तक ये धीदे धीदे जो पाप है वो बडता है सतन बडता है और धायजार के बाद में फिर शैطان कम होना सरू हुआ जाता है और जो संत हैं वो बढ़ने स्रू हो जाते हैं, अच्छे लोग बढ़ने स्रू हो जाते हैं, तो वो समय आ गया है, 70 साल हो गया है, बावा साब ने जो 1956 में दस्या लोगों को धमकी दिख्चा दी थी, वहां से यह आरम हो गया है, अब पूरी दुनिया के अंदर, शैतानियत जो सदा चार है, उसको फोलो करेंगे, बुद्ध के नाम से करें या ना करें, बुद्ध को फरक्णिंग पड़ता, और बुद्ध का कोई व्यक्ति कहता भी नहीं, कोई भिक्कू कहता भी नहीं, कि आओ मेरे समुदाव में आओ, या मेरे साथ आओ, या मेरे गुर्प में आओ, ऐसी कोई पनबरा बुद्धने आप बनाई भी नहीं, सीखो, सारे के सारे लोग जितने भी हैं, वो सैतानियत खतम करो अपनी, और जो संत है, वो संत अपने आप निकल के बाहर आ जाएगा, संत बहार से नहीं आता है, संत सरीर के अंदर होता है, मन के अंदर होता है, सै आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में करके आगे बढ़नी चाहिए य या इसकी जो audio है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्स्व का है उन्ही की बात को सलभासा में बत गच्छामे, धंवन्षरनंग गच्छामे, संखन्षरनंग गच्छामे, गच्छामे, धंवन्षरनंग गच्छामे, संखन्षरनंग गच्छामे, गच्छामे, धंवन्षरनंग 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 गच्छामे, धंवन्षरनं